नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश के मिनी मुंबई कहे जाने वाले इंदौर शहर में मां द्वारा अपने ही बच्चों से भीख मंगवाने के मामले में राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग यानी NHRC ने मध्य प्रदेश सरकार के मुख्य सचिव को नोटिस भेजा है। आयोग ने मामले में स्वतः संज्ञान लेते हुए राज्य सरकार से पूछा है कि भिक्षावृत्ति विरोधी कानून को सख्ती से लागू करने के साथ-साथ ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति को रोकने के लिए अब तक क्या कार्यवाही की गई है। NHRC ने राज्य सरकार से रिपोर्ट चार सप्ताह में मांगी है और इसमें किशोर न्याय अधिनियम के अनुसार नाबालिग बच्चों को प्रदान की जाने वाली देखभाल की जानकारी भी शामिल होनी चाहिए। आयोग ने कहा, इंदौर में भिक्षावृत्ति के मामले में गिरफ्तार की गई महिला कथित तौर पर बार-बार अपराध करने वाली प्रतीत होती है। इससे यह पता चलता है कि संबंधित अधिकारी सतर्क नहीं है और इसी वजह से छोटे बच्चों को उनके परिवार के सदस्यों द्वारा भी प्रताड़ित किया जा रहा है। ऐसी उम्र में जब छोटे बच्चों को स्कूल जाना होता है और अपनी पढ़ाई और करियर पर ध्यान लगाना होता है तो उन्हें जीवन जीने के अनैतिक तरीके अपनाने के लिए मजबूर किया जा रहा है। वहीं आयोग ने यह भी पूछा कि क्या हाल ही में राज्य सरकार द्वारा भिखारियों की संख्या, उनके खिलाफ की गई कार्यवाही और उनके पुनर्वास के लिए क्या-क्या कदम उठाए गए हैं, क्या इस बारे में जानने के लिए कोई सर्वे किया गया है। नोटिस जारी करते समय आयोग ने यह भी लिखा है कि राष्ट्रीय स्तर पर कोई भीख विरोधी कानून नहीं है। हालांकि तमाम राज्यों ने भीख मांगने की घृणित प्रथा से निपटने के लिए कानून जरूर पारित किए हैं। ऐसा ही एक कानून द MP भिक्षावृत्ति निवारण अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर मध्य प्रदेश में लागू है। यह कानून मध्य प्रदेश राज्य में भिखारियों और उनके आश्रितों की भीख मांगने की रोकथाम, हिरासत, प्रशिक्षण और प्रमाणित संस्थानों में रोजगार और भिखारी अपराधियों की हिरासत, परीक्षण और सजा का प्रावधान करता है। इसीलिए कानून को सख्ती से लागू करने की आवश्यकता है ताकि बच्चे असामाजिक तत्वों का आसानी से शिकार ना बने। इंदौर में एक गैर सरकारी संगठन की मदद से पुलिस ने एक भीख मांगने वाली महिला को गिरफ्तार किया है। दावा है कि राजस्थान के बारां जिले की रहने वाली 40 वर्षीय महिला ने महज 45 दिन के भीतर भीख मांग कर दो लाख पाँच हजार रुपए कमाए हैं। प्रवेश संस्था की अध्यक्ष रूपाली जैन ने बताया कि इंदौर उज्जैन रोड के लवकुश चौराहे पर इंदिरा बाई को भीख मांगते पकड़ा गया है। तलाशी में उसके पास से उन्नीस हजार दो सौ रुपए नकद मिले हैं।